Patna DM doctor Chandrashekhar Singh dengue संक्रमित क्या हुए, मुख्यमंत्री Nitish Kumar कहीं ना कहीं पूरी तरह से चिंतित हो गए। और ऐसे में आज जब मुख्यमंत्री Nitish Kumar Patna DM doctor Chandrashekhar Singh से मुलाकात कर जैसे ही वापस लौटे, उसके बाद उन्होंने आनन फानन में बिहार के उप मुख्यमंत्री सह स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव के साथ मिलकर Dengue को लेकर एक बड़ी बैठक बुला दी। इस बैठक में बिहार सरकार के स्वा, स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव, मुख्यमंत्री Nitish Kumar के प्रधान सचिव दीपक कुमार और साथ ही साथ स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव जो है प्रत्यय अमृत, Patna के कमिश्नर कुमार रवि, साथ ही साथ Patna नगर निगम के जो कमिश्नर हैं अनिमेश पराशर, ये तमाम जो वरिष्ठ अधिकारी हैं वो मुख्यमंत्री Nitish Kumar के साथ इस Dengue को लेकर बड़ी बैठक में शामिल हुए। और साथ ही साथ मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने Dengue पर रोकथाम लगाने के लिए दिशा निर्देश जो है वो अधिकारियों को दिए हैं। साथ ही साथ स्वास्थ्य मंत्री को भी ये कहा है कि जिस तरह से बिहार में Dengue के मामले लगातार बढ़ रहे हैं और खासकर Patna की बात करें तो Patna में सौ से अधिक मामले जो हैं वो Dengue के आने लगे हैं और जो जांच की संख्या है वो भी बढ़ाई गई है। साथ ही साथ अस्पतालों में Dengue मरीजों के लिए बेड की संख्या भी बढ़ाई गई है। तो ऐसे में जब Dengue मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है और बड़ी बात यह है कि Patna के DM डॉक्टर Chandrashekhar Singh खुद Dengue संक्रमित हो गए हैं, तो ऐसे में मुख्यमंत्री Nitish Kumar जो हैं इसको लेकर पूरी तरह से चिंतित है और चिंता भी जायज़ है, क्योंकि जब बिहार के लोग बीमार पड़ेंगे तो मुख्यमंत्री Nitish Kumar को एक्शन लेना ही होगा। और ऐसे में मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने आज Dengue को लेकर एक बड़ी बैठक बुलाई। Dengue के बढ़ते संक्रमण को लेकर अधिकारियों के साथ विचार विमर्श किया है और किस तरह से जो Dengue वाले मच्छर हैं उनका किस तरह से खात्मा किया जाए उसके लिए नगर निगम को भी कई सारे दिशा निर्देश दिए गए हैं। जो कचड़े हैं उनको साफ करने का, छिड़काव करने का, साथ ही साथ Patna कमिश्नर के साथ भी बैठक हुई है। Patna कमिश्नर को भी कई दिशा निर्देश दिए गए हैं। साथ ही साथ जो स्वास्थ्य विभाग है, स्वास्थ्य विभाग के मंत्री और अधिकारी दोनों को अस्पतालों में सुधार, Dengue के बेहतर इलाज की व्यवस्था करने के जो दिशा निर्देश हैं वो मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने दिए हैं। कहीं ना कहीं जिस तरह से बरसात के मौसम में जो Dengue के मच्छर बढ़ जाते हैं तो ऐसे में Dengue मरीजों की संख्या बढ़ने लगती है, तो कहीं ना कहीं लोगों को परेशानी भी काफ़ी ज़्यादा होती है। और बिहार में Dengue का संक्रमण जो है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। लोग जो है Dengue के मच्छर के चपेट में आ जाते हैं और ऐसे में वो बुखार जैसी समस्याओं से पहले पीड़ित होते हैं, लेकिन जब जांच होती है तो उसके बाद Dengue संक्रमण का पता चलता है, उसके बाद उनके प्लेटलेट्स कम होने लगते हैं, जैसा कि Patna DM के साथ भी हुआ। Patna DM के जो प्लेटलेट्स हैं वो पूरी तरह से कम हो गए थे, जिसके बाद उनके प्लेटलेट्स को बदला गया, ज़्यादा नए प्लेटलेट्स चढ़ाए गए। तो अब Patna DM जो है वो धीरे धीरे ठीक हो रहे हैं, लेकिन कई बिहार के लोग हैं जिनको बेहतर इलाज नहीं मिल पाता है, जिसके जिस वजह से Dengue के कारण जो लोग हैं वो कभी-कभी अपनी जान भी गंवा बैठते हैं। तो ऐसे में मुख्यमंत्री Nitish Kumar इसको लेकर पूरी तरह चिंतित हैं और Dengue संक्रमण को रोकने के लिए उन्होंने एक बड़ी बैठक बुलाई।
सहयोगी दिवाकर के साथ विशाल भारद्वाज, HD News Patna.